जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया कि Diabetes की दवा कैसे बनाना है और उसे कैसे खाना है। अब आखिरी बात, इसमें परहेज क्या करना है और किस तरह का भोजन आपको करने की आवश्यकता है जो आपके लिए उपयोगी होगा, उसे भी अच्छे से समझ लें। भोजन क्या खाना है और क्या नहीं। भोजन आपको ऐसा करना है जिसमें फाइबर अधिक हो, मतलब रेशे का तत्व ज़्यादा हो। जैसे दालों में सबसे ज़्यादा फाइबर होता है, तो आपको कौन सी दालें खाना है? सबसे पहले मूंग की दाल, इसमें सबसे ज़्यादा फाइबर होता है। मसूर की दाल, चने की दाल और तुअर की दाल, इसमें भी काफ़ी फाइबर होता है। उड़द की दाल में सबसे कम फाइबर होता है, तो उड़द की दाल और सोयाबीन की दाल छोड़कर आप कोई भी दाल खाइए। अगर आप चावल खाना चाहते हैं तो आपको वो वाले चावल नहीं खाना है जो बिल्कुल पॉलिश वाले चावल आते हैं, बिल्कुल सफ़ेद रहते हैं जो। आपको वो चावल खाना है जो थोड़ा लाल रंग का होता है और थोड़ा मोटा होता है, जिसे हम ब्राउन राइस के नाम से जानते हैं। आप उसे खा सकते हैं, वह सबसे अच्छा है। अगर दूध पीना है, दूध अगर पीना है तो सिर्फ गाय का ही पिएं, क्योंकि शुगर की बीमारी में सिवाय गाय के दूध के अलावा कोई दूसरा दूध नहीं चलता, इसलिए सिर्फ गाय का दूध ही पिएं। रोटियों में क्या समझना है आपको? रोटियों में आप कौन सी रोटी खाएं जो आपको सबसे अधिक लाभदायक होगी? पहले ज्वारे की रोटी सबसे अधिक लाभदायक है और दूसरी बाजरे की रोटी भी सबसे अच्छी है और तीसरी मक्के की रोटी भी बढ़िया है। जो हम लोग गेहूं की रोटी खाते हैं इसमें सबसे कम फाइबर होता है, इसलिए गेहूं कम खाएं। अगर गेहूं की रोटी खानी पड़े मजबूरी में तो उसमें चने का आटा मिलाकर खाएं, मतलब बेसन और गेहूं की मात्रा दोनों बराबर होना चाहिए। अब सब्जियों में आपको कौन सी सब्जी खाना है और कौन सी नहीं। आलू छोड़कर कोई भी सब्जी खाएं। हरे पत्ते की सब्जी खाएंगे तो सबसे अच्छी, जैसे पालक, मेथी, चौरई, भिंडी, करेला, सेम की फली की सब्जी जो होती है वो सबसे अच्छी है और सबसे अच्छी करेला की सब्जी है शुगर वालों के लिए। अगर इन दोनों में हम देखें तो सबसे अच्छी है करेला और फिर दूसरी है सेम की सब्जी। अब फलों में आपको कौन से फल खाना है? ऐसे सभी फल अच्छे हैं, लेकिन ऐसे फल सबसे अच्छे हैं जो थोड़े खट्टे होते हैं, जैसे संतरा, मौसमी, द्राक्ष, टमाटर। लेकिन इसमें वो ज़्यादा बढ़िया है जो थोड़े खट्टे हों और कम रसीले हों, ऐसे फल आप खा सकते हैं।
आप जामुन खा सकते हैं, जो कि थोड़े कम खट्टे हैं, मतलब जिसमें सिट्रिक एसिड है, वह सबसे अच्छा है शुगर वालों के लिए। और और अगर आप इमली का पानी पिएंगे खाने के बाद तो आपको इसके अद्भुत परिणाम देखने को मिलेंगे। अब मैं आपको बता दूं, जैसा कि मैंने आपको पहली वीडियो में समझाया था कि कैसे दवा आप घर पर बना सकते हैं आसानी से, सब कुछ आपको घर पर मिल जाएगा। और फिर आखिर में बताया था कैसे उसे खाना है नियमित रूप से, तो वो भी आपको समझ में आ गया होगा। और अब ये जो आपको परहेज करने के लिए बताया गया है इसमें कुछ भी नहीं है, बस कुछ जैसे कि आलू की सब्ज़ी हुई और सभी सब्जियां जो हरी सब्जियां हैं वो आप आसानी से खा सकते हैं, तो कुछ ज़्यादा परहेज़ नहीं करना है आपको। और दालें भी आप देख सकते हैं कि कितनी सारी दालें मैंने आपको बताई हैं, मूंग की दाल, मसूर की दाल, चने की दाल, तुअर की दाल। इसमें सिर्फ आपको उड़द की दाल और सोयाबीन की दाल को छोड़कर आप खा सकते हैं इनमें से। तो ये भी कोई चिंता का विषय नहीं है कि काफ़ी सारा आपको परहेज करने की आवश्यकता है, मतलब ना मात्र का थोड़ा सा करना है। तो आशा करता हूँ आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो एक और आखिरी बात, अगर आपने वो दवाई बनाई और उसे नियमित रूप से दो से ढाई महीने तक खाना शुरू किया और जो कुछ भी मैंने आपको बताया था कैसे नियमित रूप से उसे खाना है और जो मैंने आपको भोजन में बताया है, अगर आप इतना कर लेते हैं तो विश्वास मानिए आप ढाई महीने बाद अपनी डायबिटीज़ चेक कराएंगे तो आप बिल्कुल नॉर्मल होगी। फिर चाहे वो भले ही कितनी रही हो या अभी आपकी कितनी ही हो, कोई चिंता का विषय नहीं है। और इस दौरान आपको ना ही कोई गोली दवाई खाना है और ना ही किसी से फालतू का प्रशिक्षण लेने की आवश्यकता है, क्योंकि मैं आपको ये जो कुछ भी बता रहा हूँ मैं पहले से इसका प्रयोग कर चुका हूँ अपने घर पर ही। तो आप निश्चिंत रहिए और निश्चिंत होकर आप इसे खा सकते हैं। आशा करता हूँ आप अच्छे से समझ गए होंगे। धन्यवाद।